नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Exams Hive में और हम लेकर उपस्थित हैं करंट अफेयर जनवरी मंथ के और इसमें हम कवर करेंगे अप टू सिक्स Jan 2021 तक जो भी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आ सकते हैं एग्जाम में, वो सारे के सारे इस वीडियो में कवर रहेंगे। आप वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। पहला क्वेश्चन है आपका, भारत सरकार के ग्रामीण विकास और पंचायती राज विभाग की वार्षिक पत्रिका में हिमाचल की कितनी पंचायतों को स्थान मिला? तो ये मिला है आपकी चार और ये है आपकी मंडी, शिमला, कांगड़ा और सिरमौर। तीन जिलों की ये पंचायतें हैं, इनको ये स्थान मिला है। थोड़ा ऐसे ही आप इसको सुन लीजिएगा कि मंडी में जो है आपकी मुरहाग पंचायत है, वहाँ पे लगभग एक करोड़ बीस लाख की कॉस्ट का मनरेगा के तहत एक पार्क बना है। और शिमला की बात करें तो वहाँ पे मशोबरा में धामू पंचायत है, उन्हों वहाँ पे पर्यावरण के संबंधित बहुत ही अच्छे कार्य किए गए। तथा कांगड़ा की बात करें तो भवारना की आइमा पंचायत है, वहाँ पे कचरा प्रबंधन के लिए उचित कार्य किया गया। लास्ट में आपकी है सिरमौर पंचायत, ये पच्छाद की जामन पंचायत है, जहाँ पे सिंचाई संबंधी कार्य किए गए, जिनके तहत इन्हें देश की वार्षिक पत्रिका में स्थान मिला। अगला प्रश्न है आपका, Himachal Pradesh में पंचायती राज संस्थाओं और शहरी निकाय के चुनाव को मिलाकर प्रदेश भर में लगभग कितने मतदाता दर्ज हुए? तो जनवरी माह में चुनाव हुए थे, तो लगभग इसमें दर्ज हुए हैं आपके चौवन लाख तैंतीस हज़ार वोटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइना नेहवाल को हिमाचल के किस स्थान पर भूमि दी गई है? तो ये दी गई है आपके धर्मशाला के समीप <clears throat> स्को में साइना नेहवाल को भूमि दी गई है यहाँ पे। अगला प्रश्न है, हिमाचल के किन स्थानों पर आइस स्केटिंग रिंग बनने जा रहे हैं? तो ये बनने जा रहे हैं आपके शिमला और धर्मशाला में। अगला प्रश्न है आपका, छो भोगर पंचायत जो निर्विरोध चुनी गई हिमाचल के किस विस क्षेत्र से संबंधित है? तो ये है आपके रेणुका जी विस क्षेत्र और रेणुका जी ये क्षेत्र है आपका सिरमौर में। अगला प्रश्न है, जनवरी 2021 में Himachal Pradesh उच्च न्यायालय के नवचयनित न्यायाधीश कौन है? तो ये हैं श्री विजय कुमार। अगला क्वेश्चन, भारत सरकार ने 25 मार्च 2016 को राष्ट्रीय जलमार्ग अधिनियम 2016 के तहत हिमाचल में कितने राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किए थे? तो ये हैं आपके चार। चार आपके राष्ट्रीय जलमार्ग यहाँ पे घोषित किए गए हैं। अगला प्रश्न इसी से संबंधित है कि ये जो चार जलमार्ग घोषित किए गए हैं राष्ट्रीय जलमार्ग, ये किन किन नदियों पर विकसित किए जाएंगे? तो ये किए जाएंगे आपके सतलुज, ब्यास, रावी और चेनाब नदी पर। अगला प्रश्न है, तत्तापानी और सलापड़ के मध्य जल परिवहन विकसित करने के लिए कितने करोड़ की लागत दी गई है जिससे दो जेटीज व सामान्य सुविधाओं का निर्माण किया जाएगा? तो ये है आपके दो पॉइंट शून्य दो करोड़ रुपीस, जिससे यहाँ पे जेटीज का निर्माण किया जाएगा और इस क्षेत्र को विकसित किया जाएगा। अगला प्रश्न इसी से संबंधित है कि Himachal Pradesh ने किस कंपनी के साथ जेटीज निर्माण के लिए समझौता किया है? तो ये किया है आपका एनटीपीसी के साथ। तो एनटीपीसी क्या है आपका? एनटीपीसी है आपका national thermal power corporation limited. Next question, Kol dam में राष्ट्रीय जलमार्ग के तहत कितने रूट अधिसूचित किए गए हैं? तो कोल डैम में आपके अधिसूचित किए गए हैं दस रूट। अगला प्रश्न, कोल बांध, भाखड़ा बांध के अतिरिक्त किस बांध में भी जल परिवहन को तलाशा जाएगा? हिमाचल सरकार ने इन दो अतिरिक्त बांधों के अतिरिक्त किन बांधों में भी जल परिवहन को तलाशने की बात कही है? तो ये है आपकी पोंग बांध और चमेरा बांध। तो इसका सही आंसर रहेगा आपका D, both A and C. अगला प्रश्न है, पोंग बांध को नई राहें नई मंजिल योजना के अंतर्गत विकसित करने के लिए कितने करोड़ रुपए मंजूर किए गए हैं? तो यहाँ पे किए गए हैं आपके सात दशमलव छियानवे करोड़ रुपए। अगला प्रश्न है, तीस नवंबर 2020 तक राज्य सरकार ने पर्यटन विकास निगम के माध्यम से कितना राजस्व प्राप्त करने में सफलता हासिल की? तो ये की थी आपकी अट्ठारह पॉइंट बयालीस करोड़ रुपीस। अगर पिछले साल की बात की जाए 2019 की, तो यहाँ पे हुआ था आपका तिरसठ दशमलव चौबीस करोड़ रुपए का मुनाफा या जो भी आपका राजस्व मिला था राज्य सरकार को। लेकिन कोरोना के चलते ये थोड़ा इस वर्ष गिर गया, तो 2020 में आपका राजस्व हासिल हुआ अठारह दशमलव बयालीस करोड़ रुपए। अगला है, लाहौल स्पीति के किन दो गांवों में पर्यटन विभाग द्वारा पर्यटकों को ठहरने के लिए टेंट और प्री फैब्रिकेटेड ढांचे की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी? तो ये करवाई जाएगी आपके सिसु और जिस्पा गांव में। ये दोनों लाहौल घाटी में है और जिस्पा आपने सुना ही होगा माउंटेनियरिंग इंस्टीट्यूट में यहाँ पे। अगला प्रश्न, देश की किस विधानसभा को प्रथम ई गवर्नेंस स्थापित करने का गौरव प्राप्त है? तो डेफिनेटली हम हिमाचल के क्वेश्चन कर रहे हैं, तो यहाँ पे आएगा Himachal Pradesh. अगला प्रश्न भी, देश की पहली पेपरलेस कैबिनेट करवाने का श्रेय किस राज्य सरकार को प्राप्त है? तो ये है हिमाचल सरकार। 2020-21 का जो बजट पास किया था वो पहला पेपरलेस आपका बजट था और ये पेपरलेस बजट किया आपके हिमाचल सरकार ने। अगला प्रश्न है, भाखड़ा बांध में कितने अंतर्देशीय जल परिवहन मार्ग चिन्हित किए गए हैं? तो ये हैं आपके 107, आपके 107 क्या है जल मार्ग परिवहन मार्ग चिन्हित किए गए हैं और लगभग यहाँ पे 170 परमिट दिए जाएंगे। जैसे बसेस के परमिट होते हैं वैसे यहाँ जटीज़ या जो भी बोट्स होंगी उनके परमिट दिए जाएंगे। तो लगभग 107, इसको थोड़ा है ना दोनों आंकड़े देख लीजिए, एक 107 यहाँ भी 107 है, तो यहाँ पे है आपका 107 क्या है आपके मार्ग चिन्हित किए गए हैं और यहाँ पे 170 क्या है आपके परमिट दिए जाएंगे यहाँ पे। अगला प्रश्न है, जल मार्ग परिवहन के अंतर्गत सबसे लंबे बिलासपुर भाखड़ा मार्ग की लंबाई कितनी किलोमीटर है? तो ये है आपकी 60 किलोमीटर। और साथ में यहाँ पे एक चीज़ और याद रखिएगा कि इस किलोमीटर का किराया होगा आपका अस्सी रुपये, अस्सी रुपये यहाँ पे निर्धारित किया गया है। अगला है, प्रदेश के सभी व्यंजनों को बनाने के लिए मशहूर पहाड़ी खाना खजाना ढाबा प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो ये है आपके राजगढ़ सिरमौर में शिरगुल चौक है, शिरगुल चौक है आपके राजगढ़ राजगढ़ में, वहाँ पे ये ढाबा स्थित है और यहाँ के जो संचालक हैं वो हैं धर्मेंद्र कुमार। तो इन्होंने एक अलग तरह से यहाँ पे ढाबे का निर्माण किया है कि पूरे प्रदेश का जो पर्यटन है उसको विकसित किया जा सके। तो इन्होंने सभी व्यंजनों को बनाने का यहाँ पे पहल की है, तो उसे उसका नाम दिया है पहाड़ी खाना खजाना ढाबा। अगला प्रश्न है 25 से 26 दिसंबर 2020 को जो international film festival of Shimla आयोजित हुआ वो कितनवा संस्करण था? तो ये था आपका सिक्स्थ एडिशन। तो कुछ एक इससे संबंधित प्रश्न क्या है आप इसमें देख सकते हैं कि इस फिल्म महोत्सव में लगभग 32 देशों की 136 फिल्मों को चुना गया था। अगला है फिल्म फेस्टिवल की शुरुआत जो की गई थी वो ऑस्ट्रेलिया के निर्देशक शेन मैकलन की film made like a gun से की गई। अगला प्रश्न, international film festival of Shimla के डायरेक्टर हैं आपके श्री पुष्पराज ठाकुर तथा इस फेस्टिवल में सर्वश्रेष्ठ फिल्म जो चुनी गई थी वो थी I am gonna tell God everything everything और इसके निर्देशक थे या निर्देशक हैं देव पिन। अगला प्रश्न है सर्वश्रेष्ठ डॉक्यूमेंट्री यहाँ पे सॉन्ग ऑफ द सी और मेड लाइक अ गन इनको चुना गया। आप वीडियो को पॉज करके इसको लिख सकते हैं इजली, ये सारे ही इसमें कवर कर दिए हैं ताकि प्रश्न कहीं से भी आए तो आप इसको इजीली क्लियर कर सकें। अगला है सर्वश्रेष्ठ शॉर्ट फिल्म जो थी वो थी आपकी अनबाइंडिंग और ये बनाई गई है मौर्य शर्मा के द्वारा और ये प्रश्न इंपॉर्टेंट हो सकता है क्योंकि ये आपका फीचर फिल्म भी है। सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म जो थी वो थी आपकी पुल्लू और ये एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन पे थी और मलयालम मूवी है। एक चीज़ याद रखिएगा, एनवायरनमेंट से रिलेटेड जब भी कोई क्वेश्चन न्यूज़ में आता है तो वो हमेशा ही एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। तो यहाँ पे पुल्लू आप थोड़ा इसको ध्यान में रख सकते हैं। अगला है जूरी अवार्ड से जो सम्मानित फिल्में थी वो कौन कौन सी थी? एक थी विंडो, बॉम्ब और कलावा। आप तीनों को देख सकते हैं, ये महाराष्ट्र की है, ये मध्य प्रदेश और ये गुजरात गुजरात की। अगला है द स्क्रीनिंग रील पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक हैं आपके सर्वचेतन कटोच। नेक्स्ट प्रश्न, धर्मशाला मकलोडगंज रोपवे कितनी लागत से तैयार होगा तथा इसके बनने के बाद सरकार को कितनी वार्षिक आमदनी प्राप्त होगी? तो लगभग ये डेढ़ सौ करोड़ से तैयार होगा और वार्षिक जो आमदनी का अंदाज़ा लगाया गया है वो लगभग है एक करोड़ रुपए। अगला प्रश्न, शिमला में किस स्थान पर लाइट एंड साउंड शो बनाया जा रहा है जो राज्य की संस्कृति, परंपरा, मनमोहक संस्थानों की झलक प्रस्तुत करेगा? तो ये बनाया जा रहा है आपके टाउन हॉल में, ताकि जो यहाँ के बाहर से पर्यटन आते हैं उनको हम अपने राज्य की संस्कृति, परंपरा इत्यादि को दर्शा सकें। अगला प्रश्न है कि शिमला में जो फूड क्राफ्ट इंस्टीट्यूट स्थित था उसको अब रेनोवेट कर दिया है ग्यारह हज़ार ग्यारह पॉइंट पचहत्तर करोड़ रुपए की लागत से। तो अब इसको किस नाम से जाना जाएगा? तो ये जाना जाएगा आपका institute of hotel management I H M.
अगला प्रश्न, नागचला ग्रीनफील्ड हवाई अड्डा किस जिले में स्थित है? तो काफ़ी बेसिक क्वेश्चन है ये। तो नागचला आपको पता ही है, नेर चौक के पास है, ये है मंडी जिला में, जहाँ पे हवाई अड्डे निर्माण की बात की गई है, तो मंडी जिला। अगला है, सुशासन दिवस कब मनाया जाता है? तो सुशासन दिवस मनाया जाता है आपका 25 दिसंबर को, और ये किसकी याद में मनाया जाता है? ये मनाया जाता है हमारे पूर्व प्रधानमंत्री लेट श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी की याद में। अगला प्रश्न, पूर्ण टीकाकरण करवाने में कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर है? तो ये है आपका Himcahal Pradesh, आपका अपना राज्य। अगला प्रश्न इसी से संबंधित है कि पूर्ण टीकाकरण कवरेज किन आयु के बच्चों की संख्या के आधार पर की जाती है? कि ये किस आयु के मध्य के बच्चों को अगर टीकाकरण हो गया है तो उसे पूर्ण टीकाकरण कवरेज के अंतर्गत माना जाता है। तो ये है 12 से 23 महीने के मध्य, मतलब एक साल के बाद और दो साल के भीतर जो भी बच्चे हैं उनकी टीकाकरण को बोला जाता है पूर्ण टीकाकरण। अगला प्रश्न है, वर्ष 2019 में हिमाचल के किस जिले को ड्रॉप आउट और मिस आउट कमियों के कारण मिशन इंद्रधनुष जिले के रूप में चिन्हित किया गया था? ऐसा है कि हमारा हिमाचल तो वैक्सीनेशन के मामले में वैसे ही आगे है, लेकिन किन्हीं कमियों के कारण हमारा जो चंबा जिला था उसमें ये पूरी तरह नहीं हो पाया था सक्सेसफुल, तो मिशन इंद्रधनुष के तहत इस ज़िले को इंक्लूड किया था। लेकिन 2020 में ही हमारे जो सेवियर हैं, डॉक्टर्स हैं, उन्होंने अपने पूरे तन मन धन से पूरी सेवा करके इसको दोबारा कवर कर लिया है, तो अब ये इसमें नहीं है। तो क्वेश्चन ये बन सकता है कि 2019 में कौन सा जिला था जो मिशन इंद्रधनुष जिले के रूप में चिन्हित था? तो वो था आपका चंबा जिला। अगला प्रश्न, हरित और आत्मनिर्भर गौशाला के प्रारूप परियोजना के तहत प्रथम चरण में हिमाचल में कितनी गौशालाओं का विस्तार से विश्लेषण किया जाएगा? तो शुरू में किया जाएगा आपके 10 गौशालाओं का विश्लेषण। अगला प्रश्न है आपका, हिमाचल के पूर्व मुख्यमंत्री एवं लोकप्रिय कवि श्री शांता कुमार जी की पत्नी का नाम क्या था, जिनका हाल ही में निधन हुआ था? तो ये थी, आप ध्यान रखिएगा ये क्वेश्चन यहाँ पे नाम जो हैं मिलते जुलते हैं, तो आप याद रखिएगा स्वर्गीय श्रीमती संतोष शैलजा जी, ये थी इनकी पत्नी जिनका अभी हाल में ही निधन हुआ था, और काफ़ी सारी कविताएं जो थी इन्होंने शांता कुमार जी ने अपनी पत्नी के नाम पे लिखी हैं। अगला प्रश्न है, डिजिटल इंडिया पुरस्कार 2020 में हिमाचल के किस विभाग को पुरस्कृत किया गया? तो ये है आपका NIC, national informatics centre of Himachal, इसको पुरस्कृत किया गया। क्यों किया गया, ये अगला प्रश्न है। एनआईसी हिमाचल को उनके किस कार्य के लिए इसके इसे 2020 में नवाजा गया? तो इन्होंने एक सॉफ्टवेयर बनाया था जो किसकी मैनेजमेंट करता है? कोविड नाइन्टीन के सैंपल कलेक्शन की। कोविड नाइन्टीन के सैंपल कलेक्शन की मैनेजमेंट जो कर रहा था उसका इस सॉफ्टवेयर का निर्माण किया था, इसके लिए इनको डिजिटल इंडिया 2020 के प्राइस से नवाजा गया। अगला प्रश्न है कि कौशल विकास निगम और पर्यटन विभाग के बीच एक समझौता हुआ है जिसके तहत जो भी हमारे युवा हैं उनको रोजगार प्रदान कराया जाएगा अलग अलग डिपा, डिपार्टमेंट्स में, जैसे होटल में हो गया, पैराग्लाइडिंग हो गया, टूरिस्ट गाइड इत्यादि हो गया। तो यहाँ पे पूछा गया है कि इस समझौते के तहत होटल प्रबंधन और टूरिस्ट गाइड इत्यादि का प्रशिक्षण किस होटल से दिया जाएगा? तो ये दिया जाएगा आपके होटल प्रबंधन संस्थान कुफरी से। और दूसरा प्रश्न इसी का ही कि आपके युवाओं को ट्रैकिंग, पैराग्लाइडिंग इत्यादि का प्रशिक्षण कहाँ से दिया जाएगा? तो ये दिया जाएगा आपके श्री अटल बिहारी पर्वतारोहण संस्थान मनाली से, जो आपका यहाँ पे मेन इंस्टीट्यूट है आपका पर्वतारोहण का माउंटेनियरिंग इंस्टीट्यूट। तो उम्मीद है कि आपको ये प्रश्न अच्छे लगे होंगे और आपके एग्ज़ाम्स में काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। आप हमारे वीडियोस के साथ बने रहें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब करें ताकि हमारे जो नोटिफिकेशन हैं वो आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। आप यूं ही इन वीडियोस के साथ बने रहें और अपनी तैयारी घर से आराम से करते रहें। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।